सो हेलो एंड वेलकम. तो आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं क्लास टेंथ का सोशल साइंस का chapter number 18 between the two world wars the Russian revolution and the great depression. अब आपको पता होगा कि अभी तक हमारे वर्ल्ड में जो है दो वर्ल्ड वॉर हो चुके हैं। एक वर्ल्ड वॉर के बारे में हमने चैप्टर नंबर सेवन में रिवीजन भी कर लिया था। अब सेकेंड वर्ल्ड वॉर और फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर के बीच का जो एकदम जो क्रूशियल पीरियड है, उसी क्रूशियल पीरियड के बारे में हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर 18 में। इसीलिए इसका नाम ही क्या है देखो, between the two world wars. दो वर्ल्ड वॉर के बीच का जो पीरियड था जिसमें क्या-क्या चेंजेस हुए, क्या-क्या कंडीशंस ऐसी बनी जिसके कारण से सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ, इसके बारे में हम लोग डिस्कशन जो है करने वाले हैं। साथ ही साथ इस चैप्टर में हम ये भी रिवाइज करेंगे कि रशिया में किस तरीके से रिवॉल्यूशन आया और किस तरीके से पूरे वर्ल्ड में 1928 का जो है ग्रेट डिप्रेशन आया, जिसके कारण से बहुत सारे लोग जो है गरीब हो गए, खाने के लिए जिनके पास सामान नहीं था, वो सारी चीज़ें जो है हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो अगर आपको ये चैप्टर एकदम डिटेल से पढ़ना है, एक एक इवेंट के बारे में क्या-क्या हुआ है, तो आप सोशल साइंस के प्लेलिस्ट में जाकर वहां पर इस चैप्टर के बारे में आप जो है पढ़ाई जो है कर सकते हो। ये रिवीजन है, तो इस रिवीजन को हम लोग थोड़ा फास्ट जो है करेंगे। ठीक है, तो पहला टॉपिक है हमारा देखो द रशियन रिवॉल्यूशन. अब देखो वर्ल्ड वॉर फर्स्ट स्टार्ट होने से पहले रशिया की कंडीशन क्या थी, फिर वर्ल्ड वॉर सेकंड मतलब वर्ल्ड वॉर स्टार्ट होने के समय कंडीशन क्या थी, और वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के एंड होने के बाद रशिया की क्या कंडीशन थी, ये तीनों चीजें हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो पहला है देखो, by 1914 Russia had become a vast empire that spread across the European and the Asian continents. आपको पता होगा कि जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर स्टार्ट नहीं हुआ था उस समय रशिया इतना बड़ा एम्पायर था, इवन आज के डेट में भी पूरे कंट्रीज वर्ल्ड में लगभग लगभग 193, 194 कंट्रीज हैं। तो 193, 194 कंट्रीज में जो लैंड मास के अकॉर्डिंग सबसे बड़ा जो कंट्री है आज के डेट में भी वो रशिया ही है। तो उस समय जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर स्टार्ट नहीं हुआ था, आज से 100 110 साल पहले की बात है, तो उस समय रशिया जो था वो पूरी दुनिया में सबसे बड़ा जो है कंट्री था, जिसका कुछ हिस्सा जो है यूरोप कॉन्टिनेंट में आता था और कुछ हिस्सा जो है कहाँ पे आता था, रशियन, अ, एशियन कॉन्टिनेंट में जो है आता था। ठीक है, The Russian government ruled over the diverse region inhabited by the people of different languages, religion and ethnicity. जिस तरीके से आज हमारे इंडिया में हर 100 किलोमीटर में जाने पर कल्चर चेंज हो जाता है, लैंग्वेज चेंज हो जाता है, इसके बाद जो है रिलीजियस चेंज हो जाता है, तो उसी तरीके से उस समय रशिया में इतना सारा लैंड मास आता था कि वहाँ पर रहने वाले लोगों की जो एथनिसिटी है, वहाँ का जो रिलीजियस है, वहाँ का जो लैंग्वेजेस है, वो बहुत ही ज़्यादा क्या था, वैरायटी ऑफ था, बहुत ज़्यादा डिफरेंट डिफरेंट होते थे। ठीक है, और वहां पर के गवर्नमेंट को क्या करना पड़ता था, ऐसे जगह पर ही जो है रूल करना पड़ता था।
Power in this empire lay in the hands of the elite land owning class who were led by the autocratic Tsar. और उस समय रशिया का जो हेड था, जिसको हम किस नाम से जानते हैं, जार के नाम से जानते हैं, तो जार जो था उस समय क्या था, रशिया का जो है क्या था, हेड था। और उसके अंडर में जो सबसे ज़्यादा पावरफुल लोग जो थे वो कौन से थे, इलाइट क्लास के लोग थे, जिनके पास बहुत सारा पैसा था या ज़मीन के जो मालिक होते थे, जमींदार होते थे, वो बहुत ही ज़्यादा उस समय पावरफुल होते थे। ठीक है, यही सब चीज़ मिलकर जो है डिसीजन लेते थे, जार क्या काम करेगा क्या काम नहीं करेगा, यही लोग जो है डिसाइड जो है करते थे। निकोलस जार या इसी का दूसरा नाम है Nicholas second, who belong to the Romanov dynasty. और ये कौन से डायनेस्टी से बिलोंग करता था, रोमानो। जैसे मुगल डायनेस्टी, गुप्ता डायनेस्टी के बारे में हम लोग इंडिया में पढ़ते हैं ना, उसी तरीके से रशिया में रोमानो डायनेस्टी था, उसी से ये बिलोंग करता था। Most of the high official in this empire were wealthy land owners from the noble families. और इसके इसके कंट्रोल में या इसके शासन में जितने भी ऑफिसर्स जो होते थे या जितने भी जो है सरकारी आदमी लोग होते थे, वो सब कैसे होते थे, बहुत ही ज़्यादा वेल्दी लोग होते थे, लैंड ओनर्स लोग होते थे। बाकी आम आदमी का इसके एम्पायर में जो है कोई भी रोल जो है नहीं था। इसके अलावा हमने ये भी पढ़ा था चैप्टर में कि जो जार जो है वो कितना ज़्यादा क्रूएल था, कितना ज़्यादा क्रूएल था कि वो किसानों पर, मजदूरों पर बहुत ही ज़्यादा क्या करता था, जो है जुल्म जो है करता था। अब इसके अलावा ये जो लैंड ओनर जो होते थे ये भी बहुत ज़्यादा खतरनाक होते थे। खतरनाक मतलब किस तरीके से, ये जो लैंड ओनर जो होते थे इनके पास बहुत सारी ज़मीनें होती थी और इन बहुत सारी ज़मीनों को वो छोटे-छोटे किसानों को या मजदूरों को एग्रीकल्चर करने के लिए देते थे। जैसे मान लो एक आदमी है जिसका नाम है ए, एक आदमी है जिसका नाम है बी। इस लैंड ओनर ने क्या किया, ए और बी दो आदमी को जो है खेती करने के लिए ज़मीन दिया। इसको ए को कुछ खेती करने के लिए ज़मीन दिया और बी को खेती करने के लिए ज़मीन दिया। अब इस लैंड ओनर्स ने क्या किया, इस ए को जो भी ज़मीन दिया था इसको बेच दिया किसको, सी को। अब सी ने इस ज़मीन को खरीद लिया। तो उस समय के जो लैंड ओनर जो होते थे वो क्या काम करते थे आपको मालूम है, ये इस ज़मीन को किसको बेचा, सी को। पहले ये ज़मीन किसको अलॉटेड था, ए को। अब ए जो है वो सी का क्या हो जाएगा, स्लेवर हो जाएगा, उसका गुलाम हो जाएगा, अब उसके लिए काम करेगा। मतलब एक तरीके से जब जमीन बेचते थे तो जिस जमीन को मतलब जो भी जमीन वो बेचते थे वो जमीन पहले उसमें कौन काम करता था, वो आदमी को भी बेच देते थे। इस तरीके से बी को जो अलॉट किया हुआ जमीन है, अगर ये बी को अलॉट किया हुआ जमीन जो है डी को अगर बेच देंगे तो जमीन तो डी को मिलेगा, साथ ही साथ ये बी भी अब इसका गुलाम बन जाएगा। इस तरीके से वहां पर कंडीशन बहुत खराब थी और जार के अगेंस्ट में किसी में बोलने की हिम्मत नहीं थी, लोग अपनी प्रॉब्लम को बता नहीं पा रहे थे। तो रशिया में बहुत सारा वर्स्ट सिचुएशन जो है क्या हो गया था, क्रिएट हो गया था। ठीक है, अगला टॉपिक है इंडस्ट्री एंड द वर्कर्स. अब देखो, हमने सबसे पहले पढ़ा था कि ब्रिटेन में क्या हुआ था, इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है हुआ था। अब ब्रिटेन में जब इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, वहां के लोग जो है बहुत सारा पैसा कमाना चालू कर दिए। अब इसको देखकर रशिया के गवर्नमेंट को भी लगा कि अगर हम लोगों ने भी इंडस्ट्रियलाइजेशन को अगर अडॉप्ट नहीं किया तो आगे चल के हमें बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रॉब्लम हो सकती है? क्योंकि आगे कभी ना कभी वॉर होगा और वॉर के लिए क्या चाहिए, वेपन्स चाहिए, आर्मामेंट चाहिए, रेलवे चाहिए, बिजनेस को एक्सपांड करने के लिए। तो फिर इन्होंने जो है इंडस्ट्रियलाइजेशन के बारे में सोचना चालू कर दिया। और जो जार का जो रिजाइम है, इसने इसके लिए कुछ इनिशिएटिव भी लिए। अब वो इनिशिएटिव क्या क्या थे देखो, जब हम लोग ब्रिटेन का इंडस्ट्रियलाइजेशन पढ़े थे जो कि वर्ल्ड का फर्स्ट इंडस्ट्रियलाइजेशन था, फिर उसके बाद हमने जर्मनी का पढ़ा, तो ब्रिटेन और जर्मनी या फ्रांस जहां पर भी इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ था, वहां की स्पेशलिटी क्या थी, वहां पर इंडस्ट्रियलाइजेशन लाने वाले जो लोग थे वो कौन थे, मर्चेंट थे, जिनके पास बहुत सारा पैसा था। और ब्रिटेन जो है डेमोक्रेटिक कंट्री था उस समय तो, लेकिन रशिया तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पर बहुत सारे मर्चेंट लोग हैं जिनके पास बहुत सारा पैसा है जो कि इंडस्ट्रियलाइजेशन को सेटअप कर लेंगे, ये तो गवर्नमेंट कंट्रोल्ड कंट्री था। तो इसीलिए जो है रशिया में जो है मिडिल क्लास के लोगों ने जो है इंडस्ट्रियलाइजेशन में कोई ज़्यादा खास इंपॉर्टेंट रोल जो है प्ले नहीं किया। तो रशिया के गवर्नमेंट को लगा कि हमारे यहाँ के लोग इतने बड़े पैसे वाले तो हैं नहीं, क्योंकि हमने सबको कंट्रोल में रखा हुआ है, तो हमारे यहाँ के कोई भी लोग जो है इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं ला सकते। तो फिर रशियन गवर्नमेंट ने क्या सोचा कि अब हम लोग बाहर के कंट्रीज़ को, जैसे फ्रांस हो गया, जर्मनी हो गया, ब्रिटेन हो गया, वहाँ की कंपनीज को हम रशिया में बुलाएंगे और रशिया में बुलाने के बाद उनको हम लोग बहुत सारे इंसेंटिव्स देंगे, बहुत सारे जो है कंसेशंस देंगे, और ये यहाँ आकर हमारे लिए क्या करेंगे, इंडस्ट्री सेटअप करेंगे और इंडस्ट्रियल वर्क होगा, और यहाँ पर हम लोग वेपन वगैरह, मशीन वगैरह जो है सब काम जो है चालू करेंगे। ये रशियन गवर्नमेंट ने सोचना स्टार्ट कर दिया। अब उसके बाद देखते हैं रशिया में इंडस्ट्रियलाइजेशन तो आ गया। अब इंडस्ट्रियलाइजेशन आने के बाद बहुत सारे हमें क्या चाहिए, मजदूर चाहिए, लेबर चाहिए। तो अब लेबर कहाँ से मिलेगा? तो वहाँ के जो लैंड ओनर जो होते थे कहाँ के, रशिया के, वो जिस भी मजदूर को अपने पास रखते थे उस मजदूर से उसको परमिशन नहीं दिया जाता था कि वो अपने मर्जी से गांव छोड़कर चले जाए या अपने मर्जी से अपना बिजनेस करने का तरीका या अपना काम जो है चेंज कर सके। जबरदस्ती लैंड ओनर्स उसको एक काम करवाते थे, उसको कोई फ्रीडम नहीं था। तो जब लोगों ने ये देखा कि हमें यहाँ तो काम कराया जा रहा है, हमें कोई फ्रीडम ही नहीं मिल रहा है, हम लोग सालों से यही काम कर रहे हैं, तो अब यही लोग थोड़ा-थोड़ा जो है क्या होने लगे, शहर की तरफ जो है जाने लगे जहाँ पर इंडस्ट्रीज होते थे। तो यही जो पीजेंट जो होते थे, जो किसान जो होते थे, दूर दराज के गाँव में काम करते थे, वो धीरे-धीरे हिम्मत करके जो है अब जो है क्या करने लगे, इंडस्ट्री में जाकर जो है काम करना चालू कर दिए और इंडस्ट्रियल लेबर बन गए। अब देखो जब इंडस्ट्री सेटअप होगी तो इंडस्ट्री का मोटो क्या होता है, बेनिफिट कमाना। तो रशिया में भी सेम मोटो था। जब रशिया में इंडस्ट्री सेटअप हुआ तो गवर्नमेंट क्या चाहता था कि मैक्सिमम प्रॉफिट कैसे अर्न की जाए, तो उसके लिए बहुत सारे उन्होंने जो तरीके किए, जैसे मजदूरों को जो है सोलह-सोलह घंटे काम करवाया, बारह-बारह घंटे काम करवाया, सैलरी के नाम पे जो है बहुत ही कम पैसा दिया जाता था। इस तरीके से बहुत सारे स्टेप्स जो है लिए गए, जिसके कारण से लेबर जो थे वो भी गुस्सा थे।
एक तो पहले ही जो पीजेंट थे, जो किसान थे, वो गुस्सा थे, इसके अलावा जो इंडस्ट्रियलाइजेशन के कारण जो है अब मजदूर जो थे वो भी गुस्से में हैं। अब इसी के चलते क्या होगा देखो, द इवेंट्स ऑफ 1905 क्या होगा देखो। In the absence of democracy and democratic rights in the Tsarist Russia, people could not criticize the government or the agitate to resolve their problem. Tsar जो है इतना ज्यादा क्रूएल था कि लोग जो है अपनी प्रॉब्लम भी जार तक नहीं पहुंचा पाते थे, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या होगा, कोई डेमोक्रेसी तो है नहीं, कोई डेमोक्रेटिक सिस्टम ही नहीं है, तो अब यहाँ पर ये लोग गवर्नमेंट को किस तरीके से क्रिटिसाइज करें। जैसे हमारा इंडिया डेमोक्रेटिक कंट्री है, अगर आपको कोई भी गवर्नमेंट अगर अच्छा नहीं लग रहा है, मान लो नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट अभी आपको अच्छा नहीं लग रहा है, तो आप नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट के अगेंस्ट में कुछ भी बोल सकते हो, क्योंकि हमारे यहाँ फ्रीडम है। हमारे छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल की सरकार है, अगर आपको भूपेश बघेल अच्छा नहीं लग रहा है, उसके अगेंस्ट में आपको कुछ बोलना है, आप बोल सकते हो। लेकिन चाइना हो गया, रशिया हो गया, पाकिस्तान हो गया, ये ऐसे कंट्रीज है जहां पर आपको फ्रीडम के नाम पर कुछ नहीं मिलेगा, आप कुछ नहीं बोल सकते गवर्नमेंट के अगेंस्ट में। अगर आपने गवर्नमेंट के अगेंस्ट में कुछ भी बोला, अगले दिन गवर्नमेंट के लोग आएंगे, आपको गायब कर देंगे, आपके फैमिली वालों को ही नहीं पता चलेगा कि आप कहाँ गायब हो गए, ठीक है। इस तरीके की उस समय जार की भी कंडीशन थी। They began to form secret organization and launch secret movement in many places because they could not openly challenge the state. अब ये जार के अगेंस्ट में ओपनली आकर तो बोल नहीं सकते थे, तो इन्होंने सारे लोगों ने, जो मजदूर लोग थे, जो किसान लोग थे, ये सारे लोगों ने क्या किया, अब सीक्रेट ऑर्गेनाइजेशन बनाना चालू कर दिया। They even launched terrorist attack from the time to time. साथ ही साथ यही लोग जो है टाइम टू टाइम क्या करते थे, टेररिस्ट एक्टिविटी करते थे। कहीं पर बम ब्लास्ट कर दिए, कहीं पर किसी पुलिस वाले को मार दिया, कहीं पर किसी बड़े आदमी को मार दिए। क्यों? ये न्यूज़ में रहना चाहते थे। न्यूज़ में रहेंगे तो क्या होगा, लोगों को इनके बारे में पता चलेगा और लोग इनके साथ जुड़ते जाएंगे। जिस तरीके से हमारे इंडिया में जब फ्री-, फ्रीडम मूवमेंट चल रहा था तो भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने क्या किया था, सेंट्रल असेंबली जो थी वहां पर बम फेंके थे। बम इसलिए फेंके थे ताकि लोगों को पता चले कि हम कितने ज्यादा गुस्से हैं, ब्रिटेन हम पर किस तरीके से अत्याचार कर रहा है और इंडिया के लोग जो है एक साथ जुड़े। इसके लिए उन्होंने जो है सेफ बम्बार्डिंग की थी। तो सेम उसी तरीके से जो सीक्रेट ऑर्गेनाइजेशन जो होते थे ये टाइम टू टाइम क्या करते थे, बम्बार्डिंग वगैरह टेररिस्ट एक्टिविटी करते थे, जिसके कारण से जो है लोग इनके साथ जुड़े, इनके बारे में जाने और जार को उखाड़ के फेंक दिया जाए और नया गवर्नमेंट यहाँ पर बनाया जाए, इनका मोटो था। The prominent secret organization in Russia at the time were the socialist and communist parties, the revolutionary peasant parties and the liberal parties. इसके अलावा जो वहाँ पर सीक्रेट ऑर्गेनाइजेशन जो बनते थे, वो सीक्रेट ऑर्गेनाइजेशन जो होते थे वो सोशलिस्ट लोग भी उसमें होते थे, कम्युनिस्ट लोग भी होते थे, किसान लोग भी होते थे, लिबरल लोग भी जो है वहाँ पर होते थे और सब मिलकर जो है सीक्रेट ऑर्गेनाइजेशन क्या करते थे, रन करते थे।
In 1905, a war broke out between the Russia and Japan in which Russia was defeated by the small Asian countries. अब देखो, एक तो रशिया में इस तरीके से इतना सारा इंटरनल प्रॉब्लम चल रहा है, किसान खुश नहीं है, मजदूर खुश नहीं है, सीक्रेट ऑर्गेनाइजेशन बन रही है, जार के अगेंस्ट में लोग गुस्सा हैं, और इसी बीच जो है जापान और रशिया के बीच में वॉर हो जाता है 1905 में। तो जब 1905 में रशिया और जापान के बीच में वॉर हो जाता है, इसमें जापान क्या करता है, रशिया को हरा देता है। अब लोगों का गुस्सा और बढ़ गया भाई कि जापान हमसे 50 गुना छोटा कंट्री है, हम उससे 50 गुना बड़े कंट्री हैं, फिर भी जापान ने आकर हमको हरा दिया और जार के अगेंस्ट में लोगों का गुस्सा बढ़ने लगा। अब जब लोगों का गुस्सा बढ़ने लगा तो अब ये खुलकर सामने आने लगे, ठीक है। The defeat weakened the clout of the Tsar. At the same time, workers in the different cities began to stage demonstration to demand the better working condition and more democracy. अब इस लड़ाई के कारण क्या हुआ, जब जापान ने रशिया को हरा दिया तो जार की पावर कम हो गई। अब लोग खुलकर सामने आने लगे और बोलने लगे कि हमारे वर्किंग कंडीशन सही करो और डेमोक्रेसी यहाँ पर लाओ। अपनी अपनी डिमांड जो है शहर के कोने कोने में जो है या कंट्री के कोने कोने में जो है उठने लगी, ठीक है। More than a thousand workers were killed when the police opened fire on the such peaceful march. The worker undertook to the Tsar's palace in the Petersburg to voice their complaints. इसके अलावा लोग जो है इकट्ठा होकर क्या चाहते थे कि जार के महल में जाकर जार को अपनी प्रॉब्लम्स बताना चाहते थे कि किस तरीके से आपकी पॉलिसी के कारण हम लोगों को प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है, हमारे लिए कुछ बेनिफिशियल रूल बनाओ, इस तरीके से वो बात करना जाना चाहते थे। लेकिन वहीं पर पुलिस ने क्या कर दिया, सेंट पीटर्सबर्ग में रहता था पहले, रशिया की जो राजधानी थी वो सेंट पीटर्सबर्ग थी, आज के डेट में रशिया की जो राजधानी वो मॉस्को है, ठीक है। तो सेंट पीटर्सबर्ग के महल में जब ये जार के महल में जाने वाले थे तब पुलिस ने फायरिंग कर दी और फायरिंग के कारण कई हजार लोगों के क्या, क्या हो गए, मारे गए और कई हजारों लोगों को जो है जेल में क्या कर दिया गया, बंद कर दिया गया। तो सोच सकते हो कि कितना बड़ा ये क्रूएल था। अब जैसे ही इतनी सारी प्रॉब्लम्स चल रही है, फिर 1914 का फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चालू हो जाता है और रशिया इस वर्ल्ड वॉर में क्या होता है, कूद जाता है, लेकिन ज़्यादा दिनों तक सर्वाइव नहीं कर पाता है। क्यों? क्योंकि जल्दी ही जर्मनी जो होता है वो इसको हरा देता है। आपने पढ़ा होगा फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जिस तरीके से जापान जिससे छोटा कंट्री रशिया को हरा सकता है, तो जर्मनी तो उससे कई गुना बड़ा है, टेक्नोलॉजी में भी बड़ा है, पैसे में भी बड़ा है, दिमाग में भी बड़ा है। तो जर्मनी ने भी क्या किया, रशिया को जो है क्या कर दिया, हरा दिया। अब इसके कारण से लोग और गुस्सा हो गए। फिर वर्ल्ड वॉर खत्म नहीं हुआ था उससे पहले ही रशिया क्या करता है, विड्रॉ कर लेता है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से। उसको हम लोग अगले वीडियो में जो है देखेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, लोगों को भी बोलिए, अपने फ्रेंड्स को भी बोलिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो, कंजूसी दिखाते हो, ठीक है।